सदर्धाना पुलिस ने दादर गाओं में घर के अंदर घुजकर जानलेवा हमला और चोरी करने के मामले में चार आरोपियों को गिरफतार किया है चारो आरोपियों ने दादर गाउं में आकर परिवादी ब्रिजपाल सिंग के घर में घुश कर पैसे के विवाद को लेकर उस पर जानलेवा हमला कर दिया जिस पर परिवादी ने थाने पर उपस्तित होकर रिपोर्ट दी पुलिस ने रिपोर्ट दर्च करते हुए इस मामले में मारपीट, चोरी और जानलेवा हमला करने पर दर्शन सिंग, कुलवंत सिंग, गुर्दीप सिंग और नवदीत सिंग को गिरफतार किया है पुलिस ने बताया कि चारो आरोपियों ने पैसे के विवात को लेकर मारपीट की थी जिस पर चारो को गिरफतार कर लिया गया है सुन्दान आज आरोपिगण करशन सिंग, कुलवंत सिंग, गुर्दीप सिंग और नवदीत सिंग को जानलेवा हमला करने के आरोप में दर्फतार किया गया है वैसे तो आपस में ये प्सदार है पैसों के बाहद चीत करने के लिए पैसों के ब्रबाद था यहां पे आये दोराहिए झगड़ा हुआ था जिसको यह ज्यादा जघड़ा हुए लिए ज्यादा जाधा ज्यादा हो गया मार्पीट उई ती जिस इस सम्होंने परकंद दर घुगा ठांग कोई जिसें का ब्रफ सेशन पीएस जो रहना दिला भरत पॉता है या मार्पीट करने के लिए पैसे हैं पैसों को लेकि ब्रवाब था जिसमें उन्हों नहीं आप आकर मार्पीट की थी घर पर है आरुपी आरुपी वर्णों नहीं मुस्ती इसे